अब सब्सक्राइब करें सवादी अप्डेट मेरे साथ बने रही है वीडियो में क्योंकि आजकी वीडियो बहुत ही जरूरी है देखनी आपको क्योंकि इमपोर्टेंट अपडेट के साथ साथ कुछ बाते आप से शेर करूंगा जो आप के लिए बहुत जरूरी है आप ड्राइवर का काम करते हैं साधी अरब में तो आप से यह अक्सर होता ही है और आप करते भी हो ऐसा तो आज मैं आपको सबसे पहले स्क्रिंशुट आप देखाना देख सकते है यहाँ पर के एर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से बताया गिया है कि रियाद दम्माम से अगर आप इंडिया जाते हो तो आप 40 किलो लगेज लेकर जा सकते हो जैसा कि आपको 25 किलो था 30 किलो लगेज आप लेकर जाते थे इसके ऊपर आपको चार्ज़ देना होता था तो इन लगेज अभी बढ़ा दिया है तो 40 किलो समान आप लेकर के जा सकते हैं यह एक अच्छी न्यूज है खास कर जो भाई समान लेकर जाते हैं उनको बहुत परसानी का सामना करना पड़ता था तो यहां पर पैसा नहीं लगेगा आपको 40 किलो समान आप लेकर करके जा सकते इंडिया अब मैं आपको शेयर करता हूं सवधिरिप की कुरोना की अपडेट तो आज है चार मार्स तो आपके सामने स्क्रीन शुड़ आप देख सकते हो भाई की 375 केस जिसमें 376 ठीक हुए है और देखा जाये तो रियाद में 162 है मक्का में 66 है अश्टन में 61 है नार्टण बार नीवर्डर में 24 है मदीना में 14 है असीर में 11 है अलकसीम में 11 है अ000 इसले 5 में hiçbir में 5 नजरान में 2 जजान में 2 तो अल्वाह में एक तो भाई आज का दिन पता नहीं को रॉना की ख़बर अच्छी नहीं आज की आप देख सकते हो ये स्क्रिंशूट है कि साओधी एरब में 10 लाख दवाई लगाए जा चुकी है सभी गयर मुलकी साओधी को मिला करके इसके साथ साथ साओधी की दवाव आपको हर दवा के फार्मेसी में बिलकुल फ्री मिलेगा फ्री ओप कौश दवा मिलेगा करोना का ताकि जल्दी सी जल्द क्या हम लोग पैनाडोल खा सकते हैं जैसे माल लोग कि मैं वैक्सिन लगा ले हूं क्या मैं पैनाडोल खा सकता हूं तो इसमें वही बताया गया है कि ऐसा कोई दिक्कत नहीं है पैनाडोल खा सकते हैं और ऐसा कोई भी साइंस में कोई सोध नहीं निकाला गया कि इससे कोई इफेक्ट है यह वो ऐसा कोई एफेक्ट है वैसे लिए आपको बता दू कि इसमें यह भी लिखा हुआ कि कोरोना वैक्सीन जिसकों भी लगी है अभी तक कोई भी एफेक्ट नहीं निकला है गलत तो अफवाबर ध्यान आप मत दीजिए तो पेयांडर आप लोग खा सकते हो क 1996 मस्चिट बंद की गई जिसमें से 182 मस्चिट खोल दी गई है बाकि जो मस्चिट बंद उसे भी खोल दीए जाएगा साफ तो तरह करके मस्चिट फिर खोल दिया जाता है देख कर जाएए तवियत सही नहीं है तो मत जाएए मस्ज़ित में घर में नमाज पढ़ लेजिए अब मैं आपको एक स्केंशो शेर कर रहा हूं यह देखो उर्दू में एक यूटूब चैनल है मैं नाम नहीं बोलूँगा तो इस भाई का चैनल का लिंक मुझे किसी भाई नहीं भेजा था फेस्बुक पे मैं नाम बोल गया क्या नाम तो उनका जावेद भैत्वर चेक किए यह भाई बोल रहा है कि पांच मार्च को फ्लाइट खुल जाएगी तो यह उर्दू है उर्दू मुझे सईसे पढ़ने में नहीं आता है मैं सच बोल रहा जूट नहीं तो यह भाई दावा कर देखो इसके व्यूज देखो 33,000 व्यूज है 15,000 व्यूज है अगर आप सब्सक्राइबर देखो तो कुछ भी नहीं और भी वीडियो चिप कर उसमें व्यूज नहीं है तो भाई यहां पर फ्लाइट का अपडेट अभी तक कहीं से भी नहीं आया है तो भाई यह लोग ऐसे ही आपको परिसान कर रहा है वीडियो में व्यूज पाने के लिए ठीक है दस तारिक से खुल रहा है पांस तारिक से खुल रहा है यह वीडियो खोलोगे इसमें बोल रहा है मैंने पांस तारिक के माजरत चाता हूँ पांस तारिक की खवर नहीं today और दूस्तों यह जो वीडियो वी आपदेख रहें मेरे स्क्रीन के यह भी कहां तो काम हो गए तूअजा तो देख लिया आपने वीडियो तो इस वीडियो में च्या बतायाald के बना रहा है जिनको अर्बी पताओन उनको मालूम ही होगा हमारे बहुत सारे भाई सौधीर में खास कर जो मैं वीडियो बना रहा हूँ और आप भी बहुत सारे भाई ऐसे जो हाउस ड्राइवर हैं या ड्राइविंग के काम करते हैं या कोई न कोई काम करते हैं लेकिन ऐसा क्याने यह हरकत है यह वीडियो बनाने की आप यह वीडियो पेस्ट देखा तो उसमें मुझे यह वीडियो मिली अब मैं वह वीडियो ढूंड नहीं पा रहा हूं मिल नहीं रहा लेकि उसके ठीक दो-तीन घंटे के बाद मैं देखा कि यह वीडियो पोस्ट कर दिया गया मतलब कि इस लड़के का काम रात में हो चुका था तो अभी मैं आपको यह वीडियो शेयर किया हूं यह पकड़ा गया है तो हमारे जो भी भाई सौधी में ड्राइविंग करते हैं पूरे सौधी के बाद कर रहा हूं तो भाई ऐसा कोई व ङाल बात है लेकिन इसकेसा साल हूं जो लड़की थी उसको भी जोर्बाना किया गया होगा आपको मैंने सब्सक्राइब करते हो काम करते हो अपने काम इसे मतलब रॉकços दटा था तो भाई यह driver वाले जो भी भाई हो भाई, please be careful, यार be careful, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, हलके में मत ले ना इसको, अपने दोस्तों को बता नहीं ये बात, जूट नहीं बोल रहा है, जोब आपको share किया ना, twitter रिकान पर चेक कर सकते हो, और ये बहुत जरूरत था मुझे बोल अलाह आफेज अलाह आफेज